तो भाई बचपन से ही मुझे VLOGGING का बहुत शौक है, जिसके चलते मैंने काफी सारे अजीबो गरीब फोन्स ट्राई किए हैं, बट आज अजीबो अमीर फोन्स है मेरे पास, Oppo Find N2 Flip और Galaxy Z Flip 4। वैसे तो भाई Find N2 Flip अभी अभी रिलीज हुआ है, बट भाई for real this is flip phones on drugs. Crease एकदम गायब सी कर दी है और यार सेकेंडरी डिस्प्ले एकदम परफेक्ट साइज का है। नहीं, ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है। सच में VLOGGING के टाइम एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है फ्रेमिंग, जिससे पता चलता है कि आप कहाँ पर खड़े हो और बैकग्राउंड में कुछ एक्स्ट्रा सामान तो नहीं आ रहा, जो ओप्पो के सेकेंडरी डिस्प्ले की वजह से काफी इजी हो जाता है। और वैसे एक सबसे तगड़ा फायदा फ्लिप फोन्स का सोलो VLOGGING के टाइम होता है, स्टैंड वैंड की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ती। फटाक से हाफ फ्लिप मोड में रखो, टाइमर लगाओ and you're good to go. पर अब बात करते हैं दोनों फोन्स के कैमरास की। ओप्पो N2 में बैकग्राउंड ब्लर काफी तगड़ा है और स्किन की डिटेलिंग Z Flip 4 में डिटेलिंग और शार्पनेस वैसे दोनों की अच्छी है। Real to life Z Flip 4 में लग रहा है और social media ready Oppo N2 Flip में। वैसे स्किन के कलर टोन्स में भी फर्क है, N2 cool side पे और Z Flip 4 warm, और बैकग्राउंड के कलर्स जैसे रेड्स और ग्रीन्स Oppo N2 में सैचुरेटेड आते हैं। अगेंस्ट the light में N2 face को बेटर लाइट अप करता है और Flip 4 बैकग्राउंड को बेटर एक्सपोज। नॉर्मल मोड में शार्पनेस N2 की तगड़ी है, पर हेलो इफेक्ट दोनों में आ गया। वो पाउडर वाला वीडियो याद है ना, iQOO Neo 7 versus iQOO Neo 6? अगर नहीं याद तो ऊपर वीडियो लिंक में देख लेना। एक लास्ट फर्क है, बहुत ध्यान से देखोगे तो ही पता चलेगा, N2 में सैचुरेशन के चलते रेड कलर हल्का सा पिंक नजर आता है। बाकी पोर्ट्रेट्स में दोनों की डिटेलिंग एकदम बढ़िया थी। नॉर्मल मोड से वाइड एंगल पे स्विच करने पे फ्लिप 4 ने कलर ज्यादा कंसिस्टेंट रखे और स्काई के कलर से आपको भी ये डिफरेंस पता चल जाएगा। तो भाई सीन ये है कि अगर आप Instagram पे रील्स बनाते हो, यूट्यूब पे मोटिवेशनल वीडियोस बनाते हो, तो N2 बहुत काम का डिवाइस है। मजाक से हटके VLOGGING का पूरा एक्सपीरियंस चेंज कर दिया है मेरा Oppo N2 Flip ने। मेन लेंस की बढ़िया बैकग्राउंड ब्लर वाली वीडियोस हो या सोलो ट्रिप पे खुद की फोटोज क्लिक करना। वैसे जब फोन मेरे पास आया था तो मैंने ओप्पो को रिक्वेस्ट किया था कि ये जो लॉक स्क्रीन है ना, ये रोटेट भी होना चाहिए, and finally they have fixed it और ये रोटेट भी हो जाता है। दोनों साइड से इसको आराम से व्यू कर सकते हो। खैर ये तो थी सारी अच्छी बातें। दो चीजें ऐसी भी है जो सॉफ्टवेयर के थ्रू मे बी ओप्पो इंप्रूव कर सकता है। पहली चीज क्विक एक्सेस कैमरा, एक शॉर्टकट जरूर होना चाहिए यार फट से कैमरा खोलने के लिए। स्क्रीन पे गेस्चर करके या पावर बटन का यूज करके या स्क्रीन को ट्रिपल टैप करें तो फट से कैमरा खुल जाए, तो मजा ही आ जाएगा। और दूसरी चीज है बैकग्राउंड ब्लर एडजस्ट करने का ऑप्शन। अब मेन स्क्रीन पे तो ये ऑप्शन अवेलेबल रहता है, पर सेकेंडरी डिस्प्ले में ब्लर एडजस्ट करने का ऑप्शन नहीं है, डिफॉल्ट पर ही रहता है ये। अगर ये दो चीजें इंप्लीमेंट कर दी ना तो भाई VLOGGING के लिए इसको टक्कर देना बहुत मुश्किल हो जाएगा। बट ओवरऑल भी मुझे पर्सनली लगता है कि N2 Flip ने एक परफेक्ट बैलेंस स्ट्राइक कर लिया है between a good camera lens and a portable vlogging setup. बाकी अगर आपको N2 Flip और Z Flip 4 का Detailed Comparisons देखना है तो कमेंट्स में मुझे बताना, और मैं आप लोगों को मिलता हूँ नीचे कमेंट सेक्शन में ही।